भाइयों नमस्कार, मैं अंकुश देवल। भाइयों आज मैं गन्ने में ऐसे उत्पाद के बारे में बात करूंगा जो किसान भाई इससे चूक जाते हैं। कुछ किसान भाई तो बहुत बढ़िया तरीके से इसका यूज़ कर रहे हैं क्योंकि बहुत ही सस्ता है और अच्छा, लेकिन कुछ किसान भाई इसका प्रयोग नहीं करते और बहुत हेड़क समझते हैं। क्योंकि भाइयों इसका प्रयोग कुछ किसान भाई तो गोबर में मिला के करते हैं, गोबर की खाद जो होती है उसमें, और कुछ किसान भाई इसका टपके में जब पानी चलता है उस उस दौरान छोड़ते हैं। लेकिन भाइयों इसका प्रयोग करने के बाद गन्ने में कोई भी फंगस जनित बीमारी नहीं आती, चाहे आपका रेड रोड हो जो गन्ना पूरी तरीके से सूख जाता है वो हो, या पोका बोइंग हो। और कुछ हद तक भाइयों ये कीटनाशक का भी काम करती है, आपके गन्ने में कीटों को भी रोकथाम करती है, क्योंकि भाइयों ये इम्यूनिटी बढ़ाती है पौधे में। और जब गन्ने में इम्यूनिटी पैदा हो जाएगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाएगी, तो आपके गन्ने में भाइयों रोग बहुत कम चांस रहते हैं आने के। और भाइयों इसकी क्या खास बात है, ये भाइयों नीचे से जो आपके गन्ने में जो जड़ में मिट्टी में जो उत्पाद हैं, माइक्रोन्यूट्रेंट हैं भाइयों, उन्हें खींच के पौधों को देने का भी काम करता है। और जड़ से जितनी भी बीमारियां लगती हैं गन्ने को, उन्हें उनकी सबकी रोकथाम करता है। और गन्ना लास्ट तक बिल्कुल हरा भरा होकर चलता है। जिन किसान भाइयों ने इसका प्रयोग पहले किया है ना, वो भी इस टाइम पर आकर, पहले तो किया जैसे कि गन्ना बुआई के टाइम भी करते हैं कुछ किसान भाई, और जिस टाइम खेत की जुताई वगैरह हो रही हो, खेत तैयार हो रहा हो, उस टाइम भी करते हैं। लेकिन जो इस किसान भाई ने इसका प्रयोग इस टाइम पर किया है सितंबर महीने में, भाइयों इसके लाजवाब रिजल्ट हैं। गन्ना बिल्कुल ऐसा हो जाएगा, आप भी ये कहेंगे कि बहुत बढ़िया गन्ना होकर चल गया, बिल्कुल जेड ब्लैक हो जाता है इसका प्रयोग करने के बाद। और जब फरवरी मार्च तक भी बिल्कुल ऐसा रहेगा अंगोला आपके गन्ने का, बिल्कुल जेड ब्लैक, बिल्कुल काला हरा भरा और बहुत ही हष्ट-पुष्ट होकर गन्ना चलता है। लेकिन भाइयों इसका प्रयोग आप नहीं करते हो तो इसका प्रयोग आप ज़रूर करें। भाइयों मैं बात कर रहा हूँ ट्राइकोडर्मा की। भाइयों आपको ट्राइकोडर्मा बहुत सस्ते दरों पर मिल जाएगा और कुछ कि, किसान भाइयों के यहाँ मील दे रहे हैं और बहुत ही सस्ते रेटों में दे रहे हैं, और जिनके यहाँ मील नहीं दे रहे हैं तो सोसाइटी के द्वारा भी मिल जाता है, वरना दुकानों पर तो आपको मिल ही जाएगा। भाइयों बहुत ही सस्ता उत्पाद है ट्राइकोडर्मा, लगभग सौ रुपये किलो के आसपास आपको ये मिल जाएगा। और दो किलो एक एकड़ में आपको ये यूज़ करना है, दो किलो यूज़ करें एक एकड़ में। और भाइयों तरीका क्या है इसके यूज़ करने का, मैं आपको कुछ हटके बता रहा हूँ। भाइयों आपको क्या करना है, एक ड्रम लेना है पचास लीटर वाला, और भाइयों उसमें ये दो किलो घोल लेना है।
और टपका विधि से जब आप अपने गन्ने में पानी चलाएं तो टपका विधि से आप उसे छोड़ सकते हैं पानी के साथ। और इसमें कुछ सावधानियां हैं भाइयों। एक तो जब इसे छोड़ें उससे लगभग पंद्रह दिन पहले से आपके गन्ने के खेत में कोई रासायनिक खाद नहीं गिरना हो, गिरा होना चाहिए और ना ही इसकी साथ गिरना चाहिए आपको। और इसके डालने के लगभग एक महीने बाद लो कोई भी आपको रासायनिक खाद या कोई भी कीटनाशक या फंगिसाइड आपको इसके साथ नहीं मिलाना है। और जब आप पानी दें अपने गन्ने को तब इसे पानी के साथ छोड़ देना है। और इसमें सावधानियां क्या हैं भाइयों, इसका यूज़ करने के बाद दो किलो प्रति एकड़ का जब आप यूज़ करें इसे पानी के साथ तो दो किलो प्रति एकड़ का यूज़ करना है। और इसके साथ ना तो मैंने आपको पहले ही बताया कि इसके साथ किसी भी दवाई का यूज़ नहीं करना है। भाइयों इसे यूज़ करने के बाद तुरंत आपको पानी तो दोगे ही, इसके पाँच दिन बाद फिर पानी देना है। और लगभग पंद्रह दिन में भाइयों आपको अपने गन्ने की फसल में तीन बार पानी देना है, क्योंकि आपके गन्ने में नमी जितनी रहेगी ना, नीचे से नमी, और गन्ना इतना बड़ा हो गया है तो छाँव भी रहेगी ऊपर से, तो भाइयों ये छाँव में बहुत अच्छा काम करता है और जितनी नमी रहेगी उसमें, और ये आपके सारे गन्ने में नीचे फैल जाएगा ज़मीन में, और गन्ने को ये पूरी ताकत देगा और रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाएगा और पूरा एक्टिव हो जाएगा गन्ने में ये। तो भाइयों इस प्रकार आपको ये यूज़ करना है और रिजल्ट आपको बहुत शानदार मिलेंगे। और जो किसान भाई ये कहेंगे कि इसका यूज़ करने के कोई फ़ायदा नहीं है, तो भाइयों एक बार यूज़ ज़रूर करके देखें। कोई ऐसा महंगा प्रोडक्ट ना है, ज़्यादा ज़मीन में ज़्यादा क्षेत्र में ना यूज़ करके आप एक एकड़ में तो कम से कम यूज़ कर ही लें, या तीन बीघे में एक किलो यूज़ कर लें। आप यूज़ ज़रूर करें और तब बताना कि इसके रिज़ल्ट आए या नहीं आए। थोड़ा रिज़ल्ट देर से आते हैं लेकिन बढ़िया आते हैं, आप यूज़ ज़रूर करें, बहुत ही बढ़िया ट्राइकोडर्मा का रिज़ल्ट आते हैं, आप एक बार यूज़ करें। तो भाइयों और जिन्होंने ये यूज़ कर रखा है वो कमेंट में ज़रूर बताएं कि उनका रिज़ल्ट पिछले साल कैसा आया और इस बार भी किसी ने यूज़ करा है तो वो भी बताएं, क्योंकि भाइयों किसान भाइयों के बहुत फ़ोन आ रहे थे कि ट्राइकोडर्मा के बारे में बताओ, और उन उन्होंने ये भी कहा कि पिछले साल हमने सितंबर महीने में इसका यूज़ इस तरीके से किया था जो मैंने विधि बताई है, और वे ये बता रहे हैं कि हमने उसके बाद कोई भी कीटनाशक फंगिसाइड यूज़ नहीं करा और हमारा गन्ना बिल्कुल हरा भरा रहा और बहुत ही हष्ट-पुष्ट होकर चला और बहुत ही बढ़िया पैदावार हुई। तो भाइयों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।